नमस्कार दोस्तों, मैं पर्सनल palmistry के लिए पूना 29 नवंबर और indore के लिए 8 दिसंबर को आ रहा हूं। अगर जिस व्यक्ति को पर्सनल palmistry करानी है तो वो मुझे WhatsApp पर संपर्क करे। WhatsApp नंबर हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिखा रहता है। अब इस पाम का एनालिसिस करते, एज 37 है इन इनकी, और इन्होंने कुछ सवाल पूछे। फाइनेंशियल डिसीजन जब भी लिया उसकी वजह से मेंटली स्ट्रेस भी हुआ और कर्ज में भी आए। आपने जब जब फाइनेंशियल डिसीजन लिए होंगे उस समय कोई ना कोई राहु रेखा आई होगी और आपकी धन रेखा में भी बरकत नहीं थी, तो उस वजह से आपने पेन उठाया है जीवन में। अब क्या क्या है आपके जीवन में, कब कब राहु रेखा है, वो सारी जानकारी मैं आपको दूंगा। और दूसरा सवाल है इनका, शेयर मार्केट में टेक्निकल एनालिसिस कर सेकेंडरी इनकम कमा सकता हूँ? हंड्रेड परसेंट कमा सकते हो। आपके हाथ में तो इतने स्ट्रांग योग नहीं है, पर आपकी वाइफ के हाथ में जरूर योग है। और प्रोग्रेस लाइन, जिसे आपकी भाषा में हम ब्रेकआउट भी कह सकते हैं, वो भी आपके वाइफ के हाथ में भरपूर है। तो आप टेक्निकल एनालिसिस करते रहिए और साथ इन्वेस्टमेंट उनके द्वारा करवाइए। दोनों का पाम है आपका। अभी ये हस्बैंड का पाम का एनालिसिस कर रहा हूँ, इसके बाद इनकी वाइफ के पाम का एनालिसिस करूँगा। खुद का बिज़नेस कर करोड़पति बन सकता हूँ या जॉब बेटर रहेगा, वो आपके ऊपर है। आपके जीवन की जो रुकावटें रहेगी वो मैं दिखाऊंगा, जो जो फाइनेंशियल कंडीशन रहेगी, कब कैसी रहेगी, वो सारी चीज़ें जानकारी दूंगा। अब ये सवाल जो व्यक्ति पूछता है, palmistry में रुकावटें और अच्छा समय, ये दोनों अच्छी तरह से दिखता है। उसमें चाहे आप बिज़नेस करके अच्छा करो या जॉब करके अच्छा करो। एक अच्छा सा उदाहरण है गूगल वाला सुंदर पिचाई, वो जॉब करके भी 1700 करोड़ रुपया सालाना कमा रहे हैं। तो ये मापदंड नहीं है। आपके जीवन में आपको जो निर्णय लेना लीजिए, आपका अच्छा समय कब और किस तरह का है और रुकावटें कब है, वो सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। अब एक एक करके सारी चीज़ों को सामने रखने की कोशिश करता हूँ। ये जब दो उंगलियां थोड़ी भी ऊपर हो तो व्यक्ति जो समय पर निर्णय लेता है, समय पर जो निर्णय लेना होता है वो ले नहीं पाता और उसके बाद पछतावा होता है, ये मैंने कार्य किया होता तो अच्छा होता था।
ये पाम पूरा स्क्वायरिश पाम है। ऐसे लोग मेहनती होते हैं और मेहनत करके अपने जीवन को सफल बनाते हैं। फर्स्ट फैलेंज भी नुकीला है तो कार्य के प्रति अच्छी खासी जीत होगी। सेकंड फैलेंज भी अच्छा है, जहाँ लॉजिक की जरूरत है वहाँ लॉजिक यूज़ किया, जहाँ चुप रहने की जरूरत है वहाँ चुप रहे। मांसल भी है तो अपने हितों की रक्षा करने वाला भी होता है और थोड़ा सा मूड भी रहा है तो मित्रतापूर्ण व्यवहार भी होता है व्यक्ति का। ये उंगली जब बैंड होती है तो व्यक्ति में धार्मिक भावना अच्छी खासी होती है। उंगलियां छोटी है तो हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहेगी और सूर्य की उंगली भी बड़ी है, ये हिम्मती स्वभाव देती है। जेब में पचास हज़ार और पचास लाख की रिस्क लेनी हो तो बहुत आसानी से लेते हैं। पर सामने यहाँ पर देखिए ये माइनस पॉइंट, ये उंगली, ये उंगली फर्स्ट फैलेंज तक नहीं पहुँचती तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति कमज़ोर होता है। पर आगे चलकर मनी मैनेजमेंट में नहीं रहोगे कमज़ोर, क्योंकि आपके हाथ में मनी ट्रायंगल ऑलरेडी है। अब चलते इनके इंक लगे हुए पाम पर। जब किसी व्यक्ति के हाथ में बुध पर इतनी रेखा हो और बड़ी हो तो इनको आंख मूंद के कह दीजिए कि इनका बुढ़ापा व्यवस्थित जाएगा, बुढ़ापे में भी इनकम व्यवस्थित आती रहेगी इनके जीवन में। बुध पर्वत यहाँ से थोड़ा सा दबा हुआ है तो ऐसे लोग अपने मन की बात इतनी खुलकर नहीं कर पाते और उसके बाद पछतावा होता है, मैंने ये बात बोली होती तो अच्छा होता था। और ये पार्ट जब उभार होता है तो छोटा भी काम करे तो व्यक्ति को नाम के प्रति ज़्यादा जिज्ञासा होती है। इनके हाथ में इस फोटोग्राफ में भी एक साइन नज़र आ रही है जो इस जगह पर बनी हुई है, बहुत छोटी है, मैं केवल तो ऑलरेडी नाड़िका रेखा में ये साइन है और भी साइन है इनके हाथ में, केवल इतनी से। ये देखिए एक यहाँ पर है, पर सारी छोटी छोटी है और एक यहाँ पर है, ये थोड़ी सी बड़ी है।
और यहाँ पर भी मैंने एक देखी थी, हाँ ये रही। तो साइने तो है, पैसा तो ये कमाएंगे उसमें कोई ना नहीं, पर जिस समय ये आगे बढ़ रहे थे उसी समय इनकी धन रेखा में भी दम नहीं था और राहु रेखाएं भी आ आकर इनको परेशान कर रही थी। इसके लिए थोड़े से हताश है, पर इतना भी नेगेटिव पाम नहीं है जितना ये अपने आप को समझ रहे। जब इतनी अच्छी साइनें हो तो कोई ज़्यादा तकलीफें जीवन में उठानी नहीं होती। जुपिटर की ओर जाने वाली रेखा, ये जब रेखा होती है तो व्यक्ति को चार लाभ कराती है। ससुराल पैसे वाला या शादी के बाद ससुराल पैसे वाला होता है। जो भी कार्य करते बड़े स्तर का करते, या जॉब भी करेंगे तो ऑफिसर लेवल पर पहुंचता व्यक्ति, और खुद का भी काम करे तो बड़े स्तर का। सरकारी लाभ और पॉलिटिकल लाभ, तो कई लोगों को तीनों लाभ प्राप्त होते हैं, किसी को चार, किसी को दो और किसी को एक लाभ प्राप्त होता है। शनि पर्वत एकदम फ्लैट है तो आलस क्या होता है व्यक्ति को पता ही नहीं होता। जुपिटर माउंट में थोड़ा सा उभार है यहाँ पर, तो मैंने इनको पूछा भी क्या आपके द्वारा चकमक होती है परिवार में, तो इन्होंने एक्सेप्ट भी किया। और इनकी वाइफ का पाम भी मेरे पास है, दोनों का पेमेंट इन्होंने लगाया था। वो जुपिटर माउंट बहुत अच्छा है। तो मैंने यहाँ तक पूछ लिया कि आप झंझटें क्रिएट करते होंगे और उसको छिपाते होंगे, आपकी वाइफ छिपाती होगी, तो इन्होंने वो भी हंसते हंसते कबूल किया। तो ये चीज़ होती है। अब हमें लोग पैसा देते तो जुपिटर माउंट वाले को कहता हूँ कि आपको पारिवारिक समस्या होगी, पर एक्चुअल में समस्या वो करता है, क्रिएट करता है, जिसका जुपिटर माउंट खराब होता है। या आपको अंदर की बात आज बता दी, मैं मुझे पैसा दे रहा तो मैं राणा को काणा कैसे बोलूँ, तो ये ऐसी स्थिति है। पर जिसका जुपिटर माउंट खराब होता है जिम्मेदार वो ही होता है समस्या क्रिएट करने में। पर हर व्यक्ति को ऐसा लगता है कि मैं नहीं करता, सामने वाला समस्या क्रिएट करता है, मैं तो उसको बता रहा हूँ। तो ये एक साधारण मापदंड है, पर इतना भी खराब नहीं है कि जिसके कारण बहुत ज़्यादा बड़ी समस्या क्रिएट हो जाए, नॉर्मल सा है। और पुरुष में इतना उभार भी चलता है। हाँ, महिला में इतना भी हो तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट होती है।
ये अर्ध गुरु वलय है तो ये भी धार्मिकता दे रहा है। एक लाइन, दो लाइन, ये व्यक्ति को मल्टीपल इनकम के सोर्स क्रिएट करवाती है। palmistry, एस्ट्रोलॉजी, इस तरह के मिस्ट्री साइंस में ध्यान जाता है। सेवाभावी और धार्मिकता, ये सारे गुण इनमें पाए जाते हैं। और ये जो लाइन है ये सबसे बढ़िया लाइन मैं इसको मानता हूँ। अगर कोई खराब स्थिति भी आए तो भी व्यक्ति टिका रहता है अपनी जगह पर। ये एक सबसे बड़ा एडवांटेज मिलता है। मित्रों को भी बोलेंगे कि ऐसी स्थिति खराब है तो भी वो सुन लेगा, तुमको क्या प्रॉब्लम है, ऐसा बोल के वो आगे बात को बढ़ाएगा नहीं। और अगर ये पतली लाइन से भी रेखा जॉइंट होती होगी, पता नहीं चल रहा है, लाइन 99% तो, तो ऐसे लोग बोलने के कार्य में महारत हासिल करते हैं और 32 साल के पहले कोई ना कोई प्रॉपर्टी और 36 साल में अथॉरिटी पोजीशन पर पहुंचते हैं। पर मैं ये कंफर्म नहीं हूँ कि ये है, और ये होगा तो बड़े घर में रहने का सौभाग्य भी मिलेगा। अंदरूनी मंगल अच्छा है तो शारीरिक ऊर्जा व्यक्ति में अच्छी पाई जाती है। बाहरी मंगल भी व्यवस्थित है, जब किसी से मिलोगे एनर्जी के साथ मिलोगे, सामने वाला कंफर्टेबल फील करेगा। और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है। यहाँ पर एक छोटी सी लाइन शो हो रही है। ये जब लाइन होती है तो व्यक्ति को भाई की ओर से, पिता की ओर से या जीजा जी की ओर से कभी ना कभी आर्थिक कष्ट का सामना करना पड़ता है, या रेवेन्यू डिपार्टमेंट के जो ऑफिसर होते हैं उनके द्वारा हमें कष्ट का सामना करना पड़ता है। यहाँ पर देखें चंद्र पर्वत पर बहुत बड़ा क्रॉस है। ये क्रॉस जब होता है तो व्यक्ति को नेगेटिव फीलिंग भरपूर आती रहती है। जीवन में हमेशा डर लगा रहता, आज मैं जहाँ पर उससे नीचे गिर गया तो इस तरह की स्थितियाँ पैदा होती रहती है। तो मैं इसका उपाय दे दूंगा। अब इनकी धन रेखा देखिए, पूरी सूर्य पर्वत की ओर देख रही है। इनकी जो जीवन रेखा है वो चंद्र पर्वत पर जा रही है, तो ये जन्मस्थल से दूर ही काम कर रहे हैं। यहाँ पर मुझे ट्रायंगल भी नजर आ रहा है और एक ट्रायंगल और मैंने देखा था इनके हाथ में, यहाँ पर। तो ऐसे लोग ज़्यादातर मैंने देखा है कि विदेश में चले जाते हैं, और मैंने इनको भी सलाह दी है कि आप विदेश के मौका उठाइए, आपके योग भरपूर है।
और चंद्र पर्वत अच्छा है तो व्यक्ति को पानी अच्छा लगता है, दूध से बनी वस्तु अच्छी लगती है, निर्णय शक्ति अच्छी होती है, नई नई चीज़ें करने का शौक होता है, ये सारा गुणधर्म व्यक्ति में पाया जाता है। और एक मनी ट्रायंगल भी है तो बुढ़ापे तक इतनी तो संपत्ति जमा कर लेंगे कि बुढ़ापा आसानी से गुजार सके। शुक्र पर्वत भी व्यवस्थित है तो अच्छे कपड़े पहनना, अच्छी तरह रहना, ये सारा गुणधर्म इनमें पाया जाता है। heart line देखिए पूरी घुमाव ले रही है। इस तरह की heart line हो तो ऐसे लोगों में एक माइनस पॉइंट होता है, ये भावुक होते, भावनाओं में निर्णय लेने वाले होते, पर लोग इनका फायदा भी उठाते, यूज लेते इनका, ये भी देखा गया। पर एक देवदूत तरह की पर्सनालिटी होती है, सबका भला करना ये इनकी फितरत होती है, पर उस भलमनसाई का लोग इनका फायदा भी उठाते हैं। और जवानी के दिनों में प्यार का प्रदर्शन करना भी पसंद आता है इनको। इन्होंने शेयर मार्केट का प्रश्न पूछा, यहाँ पर ऐसी कोई स्ट्रॉन्ग लाइनें नहीं है कि मैं इनको कहूँ कि आप शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करिए। कहीं ना कहीं छोटी मोटी ऐसी लाइनें चाहिए। इनकी वाइफ के हाथ में है, इसके बाद का जो एनालिसिस होगा उसमें आपको दिखाऊंगा मैं। तो ऐसी कोई लाइनें नहीं है, तो मैं इनको सलाह नहीं दूंगा। ये टेक्निकल निकाल कर इन्वेस्टमेंट इनकी वाइफ के द्वारा कराए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ये मेरा मानना है। अब चलते हैं माइंड लाइन पर। माइंड लाइन भी व्यवस्थित है, कोई प्रॉब्लम नहीं, अप टू एंड तक जा रही है, तो बुद्धि प्रतिभा भरपूर रहती है, ज्ञान लेते रहते कोई ना कोई। माइंड लाइन में कोई प्रॉब्लम नहीं है। और निरीक्षण शक्ति ऐसे लोगों की बहुत ज़्यादा पावरफुल होती है। अब आते हैं इनके जीवन रेखा पर। इस लाइन ने इनके जीवन में शादी कराई। उसके बाद 31 में एक बहुत बड़ी राहु रेखा आई। ये एक साल की थी, 31 से 32 तक इनको परेशान किया होगा। एक 33, 34 में भी एक राहु रेखा आई। उसके बाद एक राहु रेखा 36 में भी आई। अब ये सारी चीज़ें, और इसी पीरियड में यहाँ पर इनकी धन रेखा भी कमज़ोर थी, तो गरीबी में आटा गीला सारा साथ में काम हुआ और इनको लगा कि मैं जीवन में कुछ कर नहीं पा रहा, तो ये भी देखो बलियारी। अब ये राहु रेखा, इसके बाद कोई ऐसी स्ट्रांग राहु रेखा केवल ये है, इसका मैं टाइमिंग निकालता हूँ, बताऊंगा मैं। बाकी ऐसी कोई स्ट्रांग राहु रेखा नहीं है, छोटी छोटी राहु रेखा आएगी। ये एक 40 के आसपास छोटी आएगी, फिर 42 में आएगी, 44 में आएगी, और 48 में आएगी, और ये 50 की, ये थोड़ी 50 वाली थोड़ी सी स्ट्रांग रहेगी, तो यहाँ केयर करना। और 54 में एक पूरा, 52 में एक ऑफशूट है, उसके बाद 54 में एक ऑफशूट है, यानी ये ब्रेकआउट है इनके जीवन का। 60 में एक ऑफशूट है और 66 में एक ऑफशूट है। अब चलते धन रेखा पर। धन रेखा पर भी देखिए कट, पहला कट लगभग इनको एज 26 के आसपास लगा होगा, उसके बाद 31 के आसपास, उसके बाद 33 के आसपास, उसके बाद लगेगा एक कट इनको 39 के आसपास, और एक ये अगर कट होगा तो 99% कट नहीं है, पर इसको कट ही मान के चले तो 40 के आसपास। ये जब भी कट आएंगे तब परेशानी होगी। ये इन्वेस्टमेंट लाइन है, ये लगभग 46 के आसपास इन्वेस्टमेंट होगी। एक छोटा सा कट 53 में है, 51 में है, एक 53 में है छोटा सा कट, और एक लाइन ऐसे जा रही है। अब इनके धन रेखा को देखने की कोशिश करते हैं। ये इनकी धन रेखा, जब जब इन्होंने पेन उठाया, ये देखिए यहाँ से ये धन रेखा कमजोर हुई, अप टू यहाँ तक तो कमजोर है 37 तक। कोई पाथ ही नहीं है इस धन रेखा में, तो व्यक्ति कहाँ से इनकम कर पाएगा, रास्ता ही पगडंडी या रोड ही नहीं है। अब उसके बाद ये धन रेखा स्टार्ट हो रही है, पर ये भी जिगजैग है, तो जीवन में पैसों का उतार चढ़ाव आता रहेगा, नॉन स्टॉप कमाई होती रहेगी, पर कम ज़्यादा होगी। किसी साल ज़्यादा पैसा आ गया, किसी साल कम, किसी साल ज़्यादा, किसी साल कम, और ये इस तरह से वेवी चल रही है। तो ऐसे लोगों के साथ निर्णय भी चेंज होते रहते हैं, आज ये किया, कल दूसरा किया, कल परसों तीसरा किया, तो ये कंडीशन भी होती है। इनकम कंटिन्यू रहेगी, किसी साल 20 लाख कमा लिया, किसी साल 10 लाख कमा लिया, किसी साल 5 लाख कमा दिया, किसी साल 40 लाख कमा लिया, ये इस तरह से चलता रहेगा। तो आप ये मानसिकता बना के ही रखना। और एक साइड की इनकम भी जनरेट होनी चालू होगी। इन्होंने शेयर मार्केट का पूछा होगा, मुझे तो लगता है इन्होंने चालू ही कर दिया लगता है काम। ये साइड इनकम भी इनके हाथ में 36 के आसपास से दिख रही है, और अप टू एंड तक लाइनें है ही है, और सारी वेवी ही है, केवल ये 60 के बाद स्ट्रॉन्ग लाइन है, यानी बिना वेव की लाइन है।
तो मैंने आपकी धन रेखा के बारे में संपूर्ण जानकारी दे दी। इनकम कंटिन्यू रहेगी पर अप्स डाउन आएंगे आपके, वेवी पर होगा। इनकम जनरेट करने में किसी साल ज़्यादा कमाई हो गई तो आप ये मत सोचना कि नेक्स्ट ईयर भी मेरी इतनी कमाई होगी। कोई फ्लैट की ईएमआई या कुछ लेनी हो तो ये खास ध्यान रखना, यानी उसी हिसाब से चद्दर फैलाना, मिनिमम वन फोर्थ गिनकर चलना। किसी साल अगर ज़्यादा कमा लिया हो तो उसका वन फोर्थ का रिस्क ही लेना। वेवी है आपकी फेट लाइन। हाँ, इनकम जनरेट होती रहेगी और इस पीरियड में थर्टी नाइन टू फोर्टी हो सके तो शेयर मार्केट से दूर रहना, ये आपको लंबा नुकसान दे सकती है। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।